हेलो गाइस वेलकम तो मोटोक्स राइट गुड मॉर्निंग सबको तो बहुत दिनों के बाद आज में शुट कर रहा हूं तो मैंने मेरे पिछले पिछली वीडियो में आरडी हैंडलबर का उन्बोक्सिंग किया था तो उसी का ये वीडियो है तो मेरे चानल को सब्सक्राब कर देना और बेल बटन को प्रेस कर देना और लाइक कर देना चलो शुरुआत करते हैं तो आप देख रहे हैं ये है आरडी स्टाइल हैंडलबर जो मैंने इंस्टॉल किया है लगबग दो तीन मैंने हुए होगे इस्टॉल करके तो ये रिव्यू मैं इस्टी के अधार पर दे रहा हूं मैंने अच्छी तरह से उसका है और कोई भी प्रॉब्लेम अभी तक नहीं आई है देखे कि इसकी हाइट कितनी है अगे से व्यूव तो ये मैंने एमजन से बाइ किया है पर्चेस किया है अगर ये आप हैंडल पर लगा रहे हो तो आपको बहुती बढ़िया पॉस्चर मिलेगा एकदम रेज हैंडल पार है ये उपर की दरफ और सिटिंग पॉस्चर भी अच्छा आता है और ऐसा सा व्यू आता है बैटके इसको इस्टाल करने के लिए कुछ नहीं सिर्फ इदर से वह खुलते हैं और इसके साथ मुझे इदर ड्रिल करना पड़ा इसके अंदर इसको होलने आते इसके ड्रिल करना पड़ता है वह मैकनिक ने मुझे करके दिया है यह मेरर थोड़े ज्यादा उपर के तरफ उठ गए है लेकिन पीछे के आप यह अच्छी दर से दिख रहा है आप चाहे होते हो इदर वह साइड का छोटा ओला मेरर आता है वह भी आप फिट कर सकते हैं इस साइड में दोनों साइड में पर वह यह मुझे ज्यादा पसंद है एक दम उठे हुए देखे अच्छी देख रहे है देखो बहुती बढ़िया विवार है अगर आप यह इस्टॉल कर रहे है तो आपको सिर्फ इस्टॉल करना पड़ेगा इधर इस साइड में ड्रिल में से और यह प्लोच वायर आपको चेंज करने पड़ेगे यह थंडर बढ़ की ख्लोच वायर है जो कि पहले वाले मुझे च्वाट पढ़ने लगी थी इसलिए मेकैनिक ने मुझे यह थंडर बढ़ के डाल के दी एक्सलेटर गेबल को चेंज करने की जरूरत नहीं है यह मेरे ओल्डी है मैंने इसको कुछ भी नहीं चेंज किया है सिर्फ यह क्लोच वायर चोड़के और इसका प्राइस थ्री फॉर्टी फाइव रुपीस है हमेजन पे आड़े स्टाइल है निर्बार करके है तो यह मैं बहुत दिनों से यूज करते आ रहा हूं और यह मुझे बहुत ही पसंद है लगबग मैंने चार-पांच किलोमेटर चार-पांच हजार किलोमेटर चलाए होगे इस पे तो यह रिव्यू मैं इसलिए देना चाहता था कि मैंने यह यूज करके देखा है इसलिए तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना मेरे चनल को ऐसे मैं वीडियो लाता रहता हूं थैंक यू टेक केर और हेलमेट पहनना बाई